है नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the big bull 420 पर। आई होप गाइस आप सभी मस्त होंगे, चुस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। आज का मार्केट आपका अच्छा रहा होगा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nifty, finnifty और कुछ स्टॉक्स के, Banknifty के बारे में। सो वीडियो को चालू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दीजिएगा। फर्स्टली हम बात करेंगे Banknifty के बारे में। Banknifty क्या कर रहा है और साथ ही साथ कौन से अच्छे लेवल पे मार्केट अपना मोमेंटम कर रहा है। डे टाइम फ्रेम पर देख के चलते हैं मार्केट क्या कर रहा है। एग्जैक्टली लास्टली आपको कल के मार्केट एनालिसिस में बहुत डिटेल में मैंने एक चीज़ क्लियर करी थी। आ, <clears throat> आपका जो मार्केट है वो पिछले तीन दिन से बहुत अच्छे नीचे से एग्जैक्टली बाइंग कर रहा था, ठीक है। जब भी मार्केट आता है नीचे buying buying and buying continuously market पिछले तीन दिन में एक ही प्रोग्रेस किया है। अगर आज के मार्केट की बात करें, सेम प्रोसेस है, एग्जैक्टली सेम है। जैसा मैं आपको बताया, आज का मार्केट मॉर्निंग में ओपन होने के बाद नीचे आया, फिर थोड़ा समय कंसोलेशन, फिर नीचे, देन मार्केट ऊपर गया। ये आपका आज का मार्केट का पूरा व्यू रहा। आज का मार्केट कैसा रहा, यहाँ मान लीजिए ओपन होता है, नीचे आता है, इमीडिएट बाइंग आता है, कंसोलेशन थोड़ा फिर नीचे। यहाँ पे जो कंसोलेशन था, इस कंसोलेशन से मार्केट का जहाँ एक अपर साइड का मोमेंटम बनना चाहिए, वहाँ मार्केट क्या किया, बहुत सारे बायर्स के यहाँ पे जिन्होंने यहाँ पे ही बाय किया उनके एसएल्स लिए, देन मार्केट आपका अच्छा खासा डे हाई ब्रेक करता हुआ मिला, बहुत अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम मार्केट कैरी किया। Banknifty को अब एग्जैक्टली 15 मिनट टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो आज का मार्केट हमें किस प्रकार शो होता हुआ मिलता है, अगर इस चीज़ को नोटिस करेंगे आप, एक काफ़ी अच्छा पॉजिटिव मार्केट हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन हाँ, यहाँ एक चीज़ 15 मिनट टाइम फ्रेम पर क्लियर है कि आपका जो मार्केट है वो आपका एक लास्ट जो लेवल था, लास्ट जो स्विंग था उसके अंदर है अभी भी 39,900 के नीचे अभी हाल फिलहाल मार्केट क्लोज हुआ है आपका, ठीक है। कौन सा लेवल है, उनचालीस हज़ार नौ सौ का मार्केट। और इसी के जस्ट ऊपर अगर थोड़ा सा सौ पॉइंट अपर चलेंगे तो एक फोर्टी थाउजेंड का राउंड लेवल भी मार्केट में आ रहा है। सो अपन क्या करेंगे, फोर्टी थाउजेंड के राउंड लेवल को साथ में कैलकुलेट करके चलेंगे। भाई ये पूरा एक जोन है, ठीक है, मार्केट के लिए एक काफ़ी अच्छा रजिस्ट जोन है। कल का मार्केट किस प्रकार ओपन होता है ये चीज़ हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वता दर्शाएगी। देखिए दोस्तों, नॉर्मली अगर मार्केट एक अप ट्रेंड में चल रहा होता है तो अपन क्या होता है, लाइक अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता समझिएगा तो मैं मार्केट में बाइंग के लिए अग्रेसिव होता, मार्केट गैप अप होता तो मैं मार्केट में बाइंग के लिए अग्रेसिव होता। लेकिन हाँ, हाल फिलहाल अपने पास राउंड लेवल से, सो कल अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, थोड़ा रुकता है, चालीस हज़ार के लेवल के ऊपर अगर मार्केट जो है आपका कैंडल क्लोज मिलता है, फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम का कंफर्मेशन मिलता है, रिट्रेसमेंट पे अगर एक छोटा स्टॉप लॉस बनता है, मैं एक लगभग जो है सेवेंटी टू एट्टी रुपीज़ के स्टॉप लॉस के साथ मार्केट में एक सी के पोजीशन के साथ जाना चाहूँगा। मार्केट पिछले कुछ समय का कंटिन्यूसली यही मोमेंटम मार्केट आपका शो कर रहा है। आज का मार्केट कैसा रहा, देखो ओपन होता है, नीचे आता है, रिकवरी करता है, यहाँ कंसोलिडेशन, फिर मार्केट नीचे आ जाता है। सो जिन्होंने यहाँ पे एग्जैक्टली सी का बाइंग किया था, अच्छा ट्रेड बन रहा था यहाँ पे, ठीक है, यहाँ सी का अच्छा ट्रेड बनता है क्योंकि यहीं से मार्केट में लगभग लगभग मास्टली मार्केट का ब्रेकआउट मिलना चाहिए। लेकिन ठीक है फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पर एक अच्छा डब्ल्यू बना, मार्केट डे हाई ब्रेक करा, रिट्रेसमेंट और बहुत अच्छा मार्केट सी साइड का मोमेंटम अपना कैरी किया। अगर इस प्रकार मार्केट को देखा जाए तो ओवरऑल अच्छा मार्केट रहा है। कल के मार्केट के व्यू ये रहेगा, मार्केट फ्लैट ओपन होता है, कंसोलिडेशन गैप ब्रेकआउट करता है, फोर्टी थाउजेंड का लेवल याद रखना, चालीस हज़ार का राउंड लेवल है, तब मार्केट में एक रिट्रेसमेंट पे अच्छा बाइंग बन सकता है। गैप अप ओपन होता है, फोर्टी थाउजेंड का ही मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर जाता हुआ मिलता है, तो अपन मार्केट में एक बाइंग का ट्राई करेंगे। बहुत बड़ा गैप डाउन मार्केट का हो जाता है, मान लो इस ये जो अपना स्विंग है आज का, ठीक है, लगभग लगभग ये जो आपका एक स्विंग है thirty nine thousand four hundred, उनचालीस हज़ार चार सौ का मार्केट का जो स्विंग है, अगर बहुत बड़ा गैप डाउन मार्केट हो जाता है, एक बहुत इमीडिएट फॉल होता हुआ मार्केट दिख सकता है। सो आ, उस उस स्थिति में मार्केट को जस्ट देखेंगे, ज़्यादा वो मतलब लाइक मार्केट में अग्रेसिव इमीडिएटली कोई एग्जीक्यूशन नहीं करेंगे, थोड़ा वो छोटा बड़ा भी गैप डाउन होता है मार्केट, तब भी मैं मार्केट को थोड़ा सा देखने में इंटरेस्ट लूँगा। पर्टिकुलर टाइम पे जो प्राइस एक्शन बनता है उस पर मैं मार्केट में काम करूँगा, ठीक है। सेलिंग के लिए मेरा मार्केट का ये व्यू होने वाला है, ठीक है ना, क्योंकि आ, मार्केट हाल फिलहाल जिस स्थिति में खड़ा है, ब्रेकआउट्स दिया, बहुत अच्छे बड़े टारगेट्स मार्केट Banknifty के देता हुआ मिल सकता है। देखते हैं कल मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आता है या मार्केट कंटिन्यूसली जो है अपना आ, एक बुल रन जिसे हम बोल सकते हैं मार्केट कंटिन्यू करता है, ठीक है। आ, इसके बाद अपन जो है Nifty फिफ्टी की बात करेंगे। Nifty फिफ्टी के क्या हाल चाल है, Nifty फिफ्टी को थोड़ा सा समझेंगे। डे टाइम फ्रेम पे Nifty फिफ्टी को ले लेते हैं। आज का मार्केट Nifty फिफ्टी का देखो, फर्स्ट हाफ अगर मार्केट का लेके चलेंगे ना, कंसोलिडेशन हाफ रहा, सेकंड हाफ मार्केट तबाही की, याद रखना। Nifty फिफ्टी यहाँ अगर देखा जाए डे टाइम फ्रेम पर मार्केट थोड़ा सा कुछ डब्ल्यू पैटर्न जैसा मार्केट आपका डिराइव करता हुआ मिल रहा है। ऑन एन एवरेजली अगर Nifty फिफ्टी आपका ये जो लेवल यहाँ है 17,200 के जो लेवल्स हैं Nifty के ब्रेकआउट मिलते हैं, मार्केट में पोजिशनल अच्छी बाइंग बन सकती है, ये स्टॉप लॉस मार्केट का बन सकता है, ठीक है। आ, हाल फिलहाल Nifty भी एक अच्छी अच्छी क्लोजिंग दी है, लगभग लगभग फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे Nifty फिफ्टी को समझा जाए क्या हुआ है आज का मार्केट। फर्स्टली देखा Nifty का देखते हैं आज का फर्स्टली मार्केट कैसा रहा है। सो अगर नोटिस करेंगे फर्स्ट हाफ आपका पूरा कंसोलिडेशन, सेकंड हाफ में भी Nifty फिफ्टी कोई बहुत बड़े एग्जीक्यूशन नहीं किया क्योंकि एक ब्रेकआउट किया देन वापस अंदर आ गया। देखो मोस्टली टाइम्स में होता क्या है ना, जब मार्केट आपका इस प्रकार का डे हाई या आपका जो भी डे हाई बनता है उसका ब्रेकआउट करके वापस अंदर क्लोज होता है, तो यहाँ पे एक किसे बोला जाता है बुल ट्रैप मार्केट का। क्या बोला जाता है मार्केट का बुल ट्रैप, क्योंकि मार्केट ऊपर सस्टेन नहीं हुआ, मार्केट नीचे आ गया, कैंडल क्लोज कर दिया। 15 मिनट टाइम फ्रेम के कैंडल क्लोजिंग के बाद भी मार्केट आपका फिर ऊपर गया। तो यहाँ पे एक चीज़ बहुत क्लियर होती है कि ये ब्रेकआउट पे भी Nifty फिफ्टी में ट्रेड नहीं पॉसिबल था, ठीक है। इस ब्रेकआउट पे भी Nifty, हाँ लाइक ब्रेकआउट trades तो Nifty के पॉसिबल था ही नहीं। एक अगर यहाँ पे जो ट्रैप ट्रेडिंग करते हैं वो बंदे अगर यहाँ पी बाइंग करते तो उनका भी at least market stop loss लेके जाता हुआ मिलता।
तो बहुत अच्छा हमारे लिए Market रहा नहीं Nifty फिफ्टी का ओवरऑल अगर बात की जाए। First half consolidation, second half में Market कॉल साइड गया, बहुत स्लो एंड स्टडी आपका कॉल साइड गया, बहुत लाइक इस प्रकार के कैंडल्स आप नोटिस करेंगे नहीं है Market में, इस प्रकार के कैंडल अगर अप भी जा रहा है Market तो इस प्रकार का है, तो बहुत ज़्यादा स्लो Market आपका चला है। अब कौन से ऐसे लेवल से Nifty के जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वता निभाते हुए मिलेंगे हमें। सो फर्स्टली अगर मैं यहाँ पे एक इस प्रकार का लेवल ड्रॉ कर दूँ, ये लेवल आपका लगभग लगभग बनता हुआ मिल रहा है। आज का डे I 17,130, सत्रह हज़ार एक सौ तीस का लेवल है Market का। कल Market फ्लैट ओपन होता है, Market में अपन ब्रेकआउट पे बुलिश बनेंगे, क्योंकि यही लेवल आपका एग्जैक्टली अगर बात की जाए तो 17, ठीक है, हाँ लगभग 17 मार्च का यही आपका लेवल का डे हाई भी यही और Market का क्लोजिंग पॉइंट भी यही है Market का एग्जैक्टली अगर आप समझेंगे, मतलब लाइक Market ओपन भी यही हुआ था और क्लोज भी यही हुआ था। सो एक 17,130 15 मिनट टाइम फ्रेम के according is the strongest level, I think strongest resistance in Nifty fifty. Breakout होता है, रिट्रेसमेंट Market बनता है, अच्छा अगर रिट्रेसमेंट प्रॉपर बनता है, अपन छोटे स्टॉप लॉसेस के साथ Market में लॉजिकल स्टॉप लॉस के साथ स्विंग्स के साथ Market में जो एक अच्छा खासा सी का ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ट्रेड अपन 17,200 अराउंड तक के लिए लेके चल सकते हैं, लगभग 70 पॉइंट्स का ट्रेड आपका यहाँ से बनता हुआ मिल रहा है। Market में पुट की क्या स्थिति रहेगी, देखो मैं बहुत ज़्यादा अग्रेसिवली Market में पुट के एग्जीक्यूशन दूंगा नहीं। मिनिमम 17,000 का एक राउंड लेवल है जो Market अगर इसके नीचे निकलता है तब जाके Market में कहीं पी वगैरह देखेंगे, नहीं तो Market में हाल फिलहाल नॉर्मली अगर बात की जाए तो Market का momentum C side bull side का दिख रहा है। इसके बाद finnifty की बात जरूर करेंगे, finnifty की क्या स्थिति, डे टाइम फ्रेम पे Market को लेके चलते हैं। आपको जो finnifty की अगर एग्जैक्ट बात की जाए अच्छे खासे लेवल्स मिले, उन पर Market वर्क किया, मोमेंटम किया। फिर finnifty बहुत अच्छा बुल रन आपको दिखाया आज, finnifty बहुत अच्छा मोमेंटम दिखाया, अच्छा Market रहा finnifty का। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे Market को चल के समझते हैं। finnifty की भी बात की जाए तो Market बहुत सॉर्टेड रहा है आज का। आ, सबसे पहले यहाँ से मैं सारे लेवल से एक बार क्लियर कर देता हूँ। हाँ ठीक है, यहाँ अगर नोटिस की जाए तो finnifty का जो डे हाई था 15 मिनट का, वो एग्जैक्टली finnifty उसकी फोर्थ कैंडल पे ही ब्रेकआउट किया। Market सस्टेन नहीं कर पाया, वापस Market नीचे आया, तो अपने लिए like day high around around जो है 10 बजे समथिंग ही Market का एक अच्छा डे हाई बन गया फर्स्ट हाफ के लिए, जिसके ब्रेकआउट में Market में कोई मोमेंटम कैप्चर किया जा सकता है। और डे लो अपना एग्जैक्टली आज का पहले तीन कैंडल 15 मिनट में ही कंफर्म हो चुका था। Market आया, बाइंग जोर एग्जैक्टली क्रिएट हुआ है। finnifty में भी अगर बात की जाए एक अच्छा खासा डब्ल्यू पैटर्न Market का बना है, ब्रेकआउट मिला। देखो यहाँ से यहाँ तक में Market में एंट्री हो ना हो, लेकिन एक रिट्रेसमेंट में Market का पॉसिबल था ट्रेड, लेकिन ठीक है finnifty ऑन एंड एवरेजली अच्छा रहा। Nifty फिफ्टी थोड़ा सा सपोर्ट में नहीं था, बाकी अपना आज का Market एक अच्छा खासा बुलिश Market हम इसे बोल सकते हैं। हाल फिलहाल finnifty के कौन से ऐसे लेवल से जो हमारे लिए महत्वता निभा रहे हैं, हमारे लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। आ, देखो दोस्तों finnifty जहाँ खड़ा है यहाँ से मैं finnifty को एग्जैक्टली बाइंग ही देखूंगा finnifty में, सेलिंग हाल फिलहाल नहीं देखूंगा। Market अगर फ्लैट होता है, गैप अप ओपन होता है, finnifty में अपन बुलिश रहेंगे। बहुत अच्छा गैप डाउन हो जाता है Market में, वेट एंड वॉच करेंगे। आज का डे लो हमारे लिए महत्वपूर्ण लेवल है, याद रखिएगा, ठीक है। सो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो पे एक लाइक कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार बनो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दीजिएगा। डेली आपके साथ लाइव जुड़ते हैं मंडे मॉर्निंग नौ बजे से दिन में तीन बजे तक, मंडे टू फ्राइडे आपके साथ डेली लाइव में आते हैं। सो ठीक है, बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिए, मस्त रहिए, जुड़े रहिए the big bull four two zero के साथ।